दोस्तों, पुलसत्य पुलस्ती ऋषि को ब्रह्मा के मानस पुत्रों में से एक माना जाता है। कर्दम प्रजापति की कन्या हविभ्रुवा से इनका विवाह हुआ था। कहते हैं कि ये कनखनल के राजा दक्ष के दामाद और भगवान शिव शंकर के साढ़ू थे। इनकी दूसरी पत्नी इडविला थी। पुलसत्य और इडविला के पुत्र विश्रवा थे और विश्रवा के पुत्र रावण और कुबेर थे। विश्रवा की पहली पत्नी भारद्वाज की पुत्री देवांगना थी, जिनके पुत्र कुबेर हुए। विश्रवा की दूसरी पत्नी दैत्यराज सुमाली की पुत्री कैकसी थी, जिसकी संतानें रावण, कुंभकर्ण, विभीषण और शूर्पणखा थी। खरदूषण, कुंभिनी, अहिरावण और कुबेर रावण के सगे भाई बहन नहीं थे। आइए दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम आपको जानकारी देते हैं धन के देवता कुबेर के बारे में। दोस्तों, हिंदू धर्म में कुबेर को धन का देवता माना गया है। धनतेरस और दीपावली पर माता लक्ष्मी और श्री गणेश के साथ इनकी भी पूजा होती है। कार्तिक शुक्ल प्रतिपदा को इनकी विशेष पूजा अर्चना की जाती है। दोस्तों, कुबेर देव को यक्षों का राजा माना जाता है और उनके राज्य की राजधानी अलकापुरी है। पुराणों के अनुसार कैलाश के समीप ही इनकी अलकापुरी है। श्वेत वर्ण, तंदिल शरीर, अष्टदंत एवं तीन चरणों वाले गदाधारी कुबेर अपनी सत्तर योजन विस्तीर्ण वैश्रवणी सभा में विराजते हैं। दोस्तों, कुबेर को यक्ष के अतिरिक्त राक्षस भी कहा गया है, क्योंकि वे रावण के भाई हैं। यक्ष के रूप में वे खजानों के रक्षक हैं। पुराने मंदिरों के वहां भागों में कुबेर की मूर्तियां पाए जाने का रहस्य भी यही है कि वे मंदिरों के धन के रक्षक हैं और राक्षस होने के नाते वे धन का भोग भी करते हैं। दोस्तों, दीपावली की रात्रि को यक्ष अपने राजा कुबेर के साथ हास विलास में बिताते व अपनी यक्षिणियों के साथ आमोद प्रमोद करते हैं। सभ्यता के विकास के साथ यह त्योहार मानवीय हो गया और धन के देवता कुबेर की बजाय धन की देवी लक्ष्मी की इस अवसर पर पूजा होने लगी, क्योंकि कुबेर जी की मान्यता सिर्फ यक्ष जातियों में ही थी, पर लक्ष्मी जी की देव तथा मानव जातियों में। कुबेर देवता देवताओं के कोषाध्यक्ष भी थे। सैन्य और राज्य खर्च भी वही संचालित करते थे। यक्षों के राजा कुबेर उत्तर के दिक्पाल तथा शिव के भक्त हैं। भगवान शिव शंकर ने उन्हें अपना नित्य सखा स्वीकार किया है। देवताओं के कोषाध्यक्ष कुबेर को पूजने से भी पैसों से जुड़ी तमाम समस्याएं दूर हो जाती है, ऐसा शास्त्रों में बताया गया है। दोस्तों, कुबेर पहले लंका के राजा थे, परंतु रावण ने उन्हें लंका से भगाकर लंका को हथिया लिया। कुबेर देव के पास एक महत्वपूर्ण पुष्पक विमान और चंद्रकांता मणि भी थी, जिसे भी रावण ने हथिया लिया था। दोस्तों, कुबेर के संबंध में लोकमानस में एक जनश्रुति प्रचलित है। कहा जाता है कि पूर्व जन्म में कुबेर चोर थे। चोर भी ऐसे कि देव मंदिरों में चोरी करने से भी वे बाज नहीं आते थे। एक बार चोरी करने के लिए वह एक शिव मंदिर में घुसे, तब मंदिरों में बहुत माल खजाना रहता था। उसे ढूंढने पाने के लिए कुबेर ने दीपक जलाया, लेकिन हवा के झोंके से दीपक बुझ गया। कुबेर ने फिर दीपक जलाया, फिर वह बुझ गया।
जब वह क्रम कई बार चला तो भोले भाले और औघड़धानी भगवान शंकर ने इसे अपनी दीप आराधना समझ लिया और प्रसन्न होकर अगले जन्म में कुबेर को धनपति होने का आशीष दे डाला। बाद में भगवान ब्रह्मा ने इन्हें समस्त संपत्ति का स्वामी बनाया। यह भी कहा जाता है फ्रेंड्स कि यह कुबड़े और एक आंख वाले थे, परंतु भगवती की आराधना से धनपति और निधियों के स्वामी बन गए थे। दोस्तों, कुबेर की शादी मूल दानव की पुत्री से हुई थी, जिनके दो पुत्र नल कुबेर और मणिग्रीव थे। कुबेर की पुत्री का नाम मीनाक्षी था। अप्सरा रंभा नल कुबेर की पत्नी थी, जिस पर रावण ने बुरी नजर डाली थी। यह बात जब नल कुबेर को पता चली तो उसने रावण को श्राप दिया कि आज के बाद रावण बिना किसी स्त्री की इच्छा के उसको स्पर्श नहीं कर पाएगा और यदि करेगा तो उसका मस्तक सौ टुकड़ों में फट जाएगा। नल कुबेर और मणिग्रीव भगवान श्री कृष्ण चंद्र द्वारा नारद जी के श्राप से मुक्त होकर कुबेर के साथ ही रहते थे। दोस्तों, घर की उत्तर दिशा को कुबेर देव की दिशा माना जाता है। अतः इस दिशा की दशा सही रखने से घर में सुख, शांति और धन धान्य बना रहता है। तो दोस्तों, यह थी जानकारी धन के देवता कुबेर से जुड़ी हुई। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।